राम राम दोस्तों, लीजिए मैं फिर से हाजिर हूँ एक और रेसिपी के साथ। आज मैं लेकर आई हूँ Black Rice pulao. इसे हम पर्पल राइस भी कहते हैं और ये मोटापे को दूर रखते हैं, डायबिटीज़ में फ़ायदेमंद होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर हैं और भी बहुत से गुण हैं इसमें। इसे हम सबसे पहले बहुत अच्छे से साफ़ कर लेंगे। कुछ इसमें कंकर या कुछ होगा तो हम निकाल लेंगे और इसे हम अच्छे से साफ़ पानी में चार पांच बार धोकर भिगो कर रख देंगे। दो घंटे के लिए मैंने भिगो दिए हैं। अब हमने इंडक्शन पर कढ़ाई रख दी है, उसमें देसी घी डाल लिया है और राई तड़काने के लिए रख दी है। एक बड़े साइज़ का प्याज लंबा लंबा कट करके साइड में डाल दिया है। राई हमारी तड़क जाएगी तो हम इसे मिक्स कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर भूनने देंगे। सात आठ मिनट लग जाएंगे भूनने में, क्योंकि हमें फ्लेम हाई नहीं करना है, मीडियम पर ही भूनना है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और भूनने देंगे। जब ये हमारा थोड़ा सा भुन जाएगा फिर हम इसमें डाल देंगे एक गाजर कट करके। गाजर आप अपनी पसंद के हिसाब से लंबे या गोल टुकड़ों में कट कर सकते हैं। गाजर डाल दी है, हरी शिमला मिर्च डाल देंगे थोड़ी सी, और मेरे पास लाल शिमला मिर्च भी थी तो मैंने थोड़ी वो भी डाल दी है। इसे हम दो तीन मिनट के लिए भुनने देंगे मीडियम फ्लेम पर ही। इसका कच्चापन निकालना है, एकदम ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है क्योंकि अभी हमने और भी सब्जियां डालनी हैं। अब ये दो तीन मिनट हो गए हैं और ये भुन चुका है अच्छे से, बीच में जगह बना ली है हमने और पनीर के छोटे छोटे टुकड़े काट कर डाल दिए हैं। सेंटर में इसलिए डाले हैं ताकि ये शैलो फ्राई की तरह हो जाए। एक दो मिनट लगेंगे इसको भी। इसको भी फिर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम डालेंगे बीन्स, हरे मटर और ब्रोकली। इन सबको मैंने बॉईल कर लिया है। बीन्स, मटर और ब्रोकली को बॉईल करके डाला है। अगर आप बॉईल नहीं करना चाहते हैं तो पहले ही डाल दें सारी सब्जियों को एक साथ, पनीर को अलग से फ्राई करके डाल दें, जैसे आपको ठीक लगे उसी तरह आप कर सकते हैं। ये सब सब्जियां हमने डाल दी हैं। अब हम इसे ढककर एक दो मिनट के लिए अच्छे से मिक्स करेंगे।
और जब ये हमारे अच्छे से मिक्स हो जाएंगी, हम इसे एक बार फिर से हिलाकर गैस से हटा लेंगे, इंडक्शन से हटा लेंगे। अब ये बिल्कुल तैयार है, कुक हो चुकी हैं। अब चलते हैं हम अपने राइस की तरफ। राइस हमारे भीग चुके हैं, दो घंटे हो गए हैं उनको भीगे हुए। अब हम उसमें थोड़ा नमक डालेंगे और थोड़ा सा घी डालेंगे। एक कटोरी चावल थे, दो कटोरी पानी है और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ा सा घी, घी ऑयल जो भी आप डालना चाहें डाल सकते हैं। इसे डालकर हम बॉयल कर लेंगे। इसे पंद्रह से बीस मिनट लग जाएंगे तैयार होने में। ये देखिए सात आठ मिनट हो चुके हैं, अब ये तैयार नहीं हुए हैं। चेक कर लेते हैं, अभी ये कच्चे हैं और इसमें अभी पानी भी है। हमने इसे पूरा पानी सुखाने तक पका लेना है और नाइन्टी परसेंट हमने इसको कुक करना है, क्योंकि टेन परसेंट हम इसको सब्जियों के साथ कुक करेंगे। देखिए कितना सुंदर कलर लग रहा है। ये देखने में ही सुंदर नहीं है, खाने में भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये देखिए सत्रह अठारह मिनट हो चुके हैं मुझे राइस रखे हुए और ये बिल्कुल तैयार है। पानी इनका सूख चुका है, चेक कर लिया है, कुक हो चुके हैं ये अच्छे से। अब इसको हम हटा लेंगे गैस से। अब हम कढ़ाई में नमक, लाल मिर्च और काली मिर्च डालेंगे। थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ी सी काली मिर्च और नमक। नमक हमने राइस में भी डाला हुआ है, इसलिए हम बहुत ध्यान से डालेंगे। ये सब डालकर हम एक बार मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें मिला देंगे अपने राइस। आप चाहें तो वन पॉट रेसिपी भी बना सकते हैं। इतना तामझाम नहीं करना चाहते तो ना कीजिए, पर मेहनत का मज़ा अलग ही आता है। अगर आप इस तरह से सेपरेट सब कुछ कुक करके बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी पुलाव बनेगा। अब हम राइस इसमें मिक्स कर देंगे। सब कुछ अच्छे से मिक्स करके हमने इसको ढककर दो तीन मिनट के लिए पकाना है, ताकि ये सब कुछ आपस में अच्छे से मिल जाए और अलग-अलग ना रहे। देखिए कितना सुंदर लग रहा है, रंग बिरंगा सा ये पुलाव। ये सच में बहुत ही फ़ायदेमंद है और टेस्टी भी बहुत ही ज़्यादा है।
देखिए, सब कुछ अच्छे से मिक्स हो चुका है। हम ढककर इसे पकाएँगे दो तीन मिनट के लिए सिर्फ, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि सब कुछ हमने ऑलरेडी कुक कर लिया है। सिर्फ मिक्स करने के लिए और कोई कमी रह गई हो तो वो दूर करने के लिए दो तीन मिनट के लिए हमने इसे पकाया है। लीजिए, बिल्कुल तैयार है। एक बार मिक्स कर लीजिए, सर्व कीजिए इसे रायते के साथ, प्लेन दही के साथ या अपनी किसी मनपसंद सब्जी के साथ। सब्जी की वैसे ज़रूरत नहीं है। इसके ऊपर दो तीन ड्रॉप्स नींबू की डालकर सर्व करेंगे तो भी बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। Thanks for watching my dear friends. Thank you so much.